Welcome to the SUCCESS EDUTECH. तो आज हम लोग 10th का एक एक्सरसाइज देखेंगे, मेटल्स एंड NON-METALS। इससे पहले आ, आप काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक शेयर बटन भी प्रेस कर दीजिएगा। ओके, और इन प्रीवियस वीडियो प्लेलिस्ट में मैंने डाल रखा है केमिस्ट्री का 10th का, उसमें केमिकल इक्वेशन एंड रिएक्शंस वाले चैप्टर जो फर्स्ट एक्सरसाइज थे साइंस के वो हो चुके थे, and acid base and salts भी हो चुके थे। अभी हम लोग देखेंगे मेटल्स एंड NON-METALS, फिर उसके बाद देखेंगे जो एक कार्बनिक कंपाउंड ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से रिलेटेड एक चैप्टर है उनको भी कवर, उसको भी कवर करेंगे। ओके, तो अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे metals and NON-METALS। Basically इसमें देखेंगे मेटल्स क्या होता है, NON-METALS क्या होता है, रिएक्टिविटी सीरीज और आयोनिक सब्सटेंस के बारे में कुछ देखेंगे, रिएक्शन देखेंगे उसका केमिकल रिएक्शन। तो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले मेटल्स के बारे में कुछ पॉइंट है। Metals are those substances that are lustrous in nature and have the property to shine. Lustrous में मीन्स बेसिकली होता है जो शाइनी टाइप का, जो मतलब चमकीला। तो मेटल्स जो होते हैं वो चमकीले और शाइनी टाइप के होते हैं in nature and have the property to shine, उसके पास चमकने की प्रॉपर्टी होता है। Except mercury all the metals exist in this earth in the form of solid as it is liquid in room temperature. Okay, तो मरकरी एक एक्सेप्शन है, ये आपको रिकॉल करते रहना पड़ेगा सो that कि आपके मतलब ऑब्जेक्टिव में ये आते हैं जो कौन सा ऐसा मेटल है जो लिक्विड स्टेट में आ, मतलब रिसाइड कर लिक्विड स्टेट में रहते हैं। तो आपका आंसर हमेशा मरकरी होगा, क्योंकि इसके अलावा जितना भी अर्थ में एग्जिस्टिंग मेटल्स हैं वो सारे सॉलिड ही होते हैं। हाँ, तो ओके, अभी हम लोगों ने दो पॉइंट कवर किया बेसिकली, ठीक है, दो पॉइंट देखे। थर्ड पॉइंट देखिए, metals are ductile in nature as they can be drawn into wires, drawn into wires very easily. अच्छा, मेटल जो होता है वो डक्टाइल ही होते हैं, मतलब नेचुरली उसको आप जो है उसको इजी वे में आप खींच सकते हैं और वायर में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद sheets can be convert converted into metals, this is known as malleability except the mercury. अच्छा, मरकरी को छोड़कर सारे मेटल्स को आप शीट में भी मतलब चेंज कर सकते हैं। Sheet can be converted into metal या फिर metal can be converted into sheets, ये वाइस वर्सा भी ट्रू है। इसको, इस प्रॉपर्टी को मेलेबिलिटी कहते हैं और उस सब्सटेंस जो ये प्रॉपर्टी शो करता है उसको मेलेबल सब्सटेंस कहते हैं। ये भी आपको याद रखना पड़ेगा, malleable substances. Okay, except mercury. So these things should be remembered by all of you. Okay, and next point is metals are basically good conductors of electricity. As you know, दैट ये जो है गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है एंड हीट का भी गुड कंडक्टर होता है, except the lead and mercury. ये एक्सेप्शन जो भी चीज़ें हैं आपको याद रखना पड़ेगा, जो लीड पीबी और आपको जो मरकरी होते हैं हाइग्रेडियम एच जी, ये दोनों एक्सेप्शन होते हैं जो कि गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और हीट नहीं होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है metals have very high melting point and high density, very important point, except the potassium and sodium as they have low melting point. मतलब पोटासियम और सोडियम को छोड़ दीजिए, बाकी सारे मेटल्स का high melting point and high density होते हैं। ओके, अब देखिए ये तो हो गया मेटल्स के, अब हाँ ये हो गया मेटल्स के, अब हम लोग देखेंगे नॉन मेटल्स का। ठीक है, तो नॉन मेटल्स का फर्स्ट पॉइंट देखिए, non metals are not lustrous as they they do not have the shining surface except the graphite and iodine. आपको याद रखना पड़ेगा मेटल का ठीक अपोजिट नेचर होगा नॉन मेटल्स का, तो ये लस्ट्रस नहीं होगा एक्सेप्ट, इसमें दो एक्सेप्ट हैं element, graphite and iodine, I I two iodine and graphite, carbon का एलोट्रॉप्स होते हैं ये, ओके, डायमंड एंड ग्रेफाइट। सो आपको ये याद रखना पड़ेगा, दो ऐसे मेटल नॉन मेटल हैं जो लस्ट्रस होते हैं बेसिकली, ओके, इनमें शाइनिंग प्रॉपर्टी देखा गया है। सेकेंड पॉइंट है except diamond all the non metals are very soft. Diamond जो होता है वो हार्ड होता है, आप जानते हैं। तो इसके अलावा जो भी नॉन मेटल्स होते हैं वो एक्चुअली वेरी सॉफ्ट होते हैं, सॉफ्ट होते हैं। Except diamond all the non metals are very soft. Okay, third point देखिए, they are non malleable in nature. इसका मतलब क्या हुआ, उसको आप शीट में कन्वर्ट नहीं कर सकते ईजिली। जिस तरह आप मेटल्स को शीट में कन्वर्ट किया कर सकते हैं, इस तरह आप नॉन मेटल्स को ईजिली कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। तो they are non malleable in nature. Next point है they are also non ductile in nature. Okay, जब वाइस वर्सा उसका प्रॉपर्टी का होगा तो ऑब्वियसली यदि मेटल्स डक्टाइल्स था तो ये नॉन नॉन मेटल्स क्या होगा, non ductile in nature. Next point दिया है they are basically poor conductors of heat, poor conductor of electricity and the heat except the graphite as it is good conductor of electricity. तो यहाँ पर भी एक एक्सेप्शन आ गया, नॉन मेटल्स वो सारे जो पुअर और poor conductor of heat and electricity होते हैं, बट ग्रेफाइट भी यहाँ पे देखा गया जो ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। नेक्स्ट पॉइंट दिया है non metals have low density and low melting point except the diamond which have a very high melting point. अब देखिए उसमें हम लोग पढ़े थे जो metals have high density and high melting point, इसमें हम देख रहे हैं non metals have low density and low melting point except the diamond. तो डायमंड आपको याद रखना पड़ेगा, उसका वेरी हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है। अब देखिए chemical properties of metals, first इसमें दिया है to form metal oxide metals React with air and oxygen. अच्छा, कोई भी मेटल को आप यदि ऑक्सीजन से रिएक्ट कर, रिएक्ट करवाइएगा तो वो मेटल ऑक्साइड बनेगा, यही दिखाया। For example copper reacts with oxygen to form the copper oxide. तो ये सब केमिकल प्रॉपर्टी है। फर्स्ट प्रॉपर्टी आपको याद रखना पड़ेगा, जो मेटल ऑक्साइड बनाने के लिए मेटल को अपन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाते हैं, तो मेटल प्लस ओ टू क्या बनेगा, मेटल ऑक्साइड। इसमें एग्जाम्पल ले लिया two C U plus O two, means balanced equation है ये, C U plus O two C U O बना है। ओके, तो टू टू लगा दिया बैक में तो ये बैलेंस्ड हो गया, उससे पहले स्केलेटन इक्वेशन था। इसी तरह लिया है एक एल्युमिनियम प्लस ऑक्साइड का, तो ये एल्युमिनियम ऑक्साइड बना दिया, A L two O three बन गया, बैलेंस कर दिया रिएक्शन को। सेकंड देखिए, फर्स्ट क्या था, मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके मेटल ऑक्साइड फॉर्म करेगा। सेकंड प्रॉपर्टी देखिए, metals can react with both bases and acids to produce salt and water. Okay, तो मतलब ये बोला है जो मेटल्स को यदि आप acid and base both, both से आप रिएक्ट करवाइएगा तो वह सॉल्ट एंड वाटर देगा। ओके, आप जैसा जानते हैं acid plus base, acid plus base क्या होता है, सॉल्ट रिएक्ट करवाइएगा आप तो आपका रिजल्ट जो होगा, प्रोडक्ट बनेगा, वो बनेगा सॉल्ट प्लस वाटर, जो कि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के नाम से भी जाना जाता है। ओके, मेटल्स के अंदर ये सेकेंड पॉइंट हो गया आपका, A L two O three plus six H C L, ये बैलेंस्ड इक्वेशन है एक्चुअली। तो फॉर्मेशन क्या हुआ, two A L C aluminium chloride plus H two O water. Okay, salt plus water. Aluminium oxide plus concentrated N O H ले लिया, एन जो कि बेस है। इसमें क्या किया था देखिए, ये six H C L concentrated H C L ले लिया, हाइड्रोजन क्लोराइड, एंड इसमें क्या किया, concentrated N O H base ले लिया, मतलब हाईली बेसिक ले लिया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बना, सोडियम एल्यूमिनेट प्लस वाटर, और वहाँ पे क्या बना था, सोडियम सॉरी वहाँ पे एल्यूमिनियम क्लोराइड प्लस वाटर। तो देखिए सॉल्ट प्लस वाटर बन रहा है, बेसिकली यही शो करना चाह रहा है। थर्ड पॉइंट दिया है, metal also react with water to form the metal oxide. Metal oxide in turns turn reacts with water to form metal hydroxide for example. मतलब क्या है, ये सेंटेंस का मतलब समझिए, मेटल जो है वो ऑल्सो रिएक्ट कर रहा है किस मेटल ऑक्साइड से, सॉरी ऑक्सीजन से, बना क्या रहा है metal oxide. Metal oxide in turns, फिर मेटल ऑक्साइड जो है वो वाटर, वाटर से रिएक्ट करके वो क्या बना रहा है, मेटल हाइड्रोक्साइड। अब एग्जाम्पल देख लीजिए आप, सोडियम प्लस वाटर क्या बनाया है, sodium hydroxide plus H two, H two release हो गया। In similar way next example लिया है aluminium plus three H two O, मतलब बैलेंस्ड रिएक्शन है, एल्यूमिनियम प्लस वाटर बनाया क्या है, A L two O three plus three H two, ये हाइड्रोजन रिलीज हुआ दोनों रिएक्शन में। तो ये बातें भी आपको याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, to form salt and hydrogen, मतलब सॉल्ट और हाइड्रोजन बनने के लिए metals also reacts with dilute acid. Dilute acid और कॉन्सेंट्रेटेड एसिड में अंतर होता है, इसको आपको याद रखना पड़ेगा।
For example magnesium reacts with dilute hydrochloric acids to form magnesium chloride and hydrogen. देखिए metal acid, metal plus acid, metal को एसिड्स के साथ रिएक्ट करवाया, क्या बना, मेटल सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन, ठीक है। Magnesium plus two S C L क्या बना, मैग्नीशियम क्लोराइड प्लस हाइड्रोजन, ठीक है। तो ये सारे प्रॉपर्टी थे तीन चार, ये केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल्स थे, इसको आपको याद, याद रखना पड़ेगा जितना देखिए। अब देखिए chemical properties of non metals. First point है इसमें to form non metal oxide, metal, metal react with oxygen, no no non metal actually यहाँ पे होगा, non metal react with oxygen. अब देखिए नॉन मेटल प्लस ऑक्सीजन क्या बनाया, non metallic oxide, non metallic oxide बनेगा। जैसे कार्बन प्लस ऑक्सीजन यहाँ पे एग्जांपल ले लिया तो आपको क्या बनेगा, सी ओ टू बन रहा है। ओके, अब देखिए सेकेंड पॉइंट है non metals do not react with acids and water to evolve the hydrogen gas. ये जो है रिएक्ट नहीं करता है एसिड के साथ एंड वाटर के साथ हाइड्रोजन गैस को रिलीज करने के लिए, जबकि वो मेटल कर रहा था, ध्यान में रखिएगा इस बात को। नेक्स्ट पॉइंट है non metals can react with solution of salts. Okay, मतलब सॉल्ट के सॉल्यूशन के साथ ये रिएक्ट करेगा। More reactive elements can displace less reactive non metals. Okay, इस बात को समझिए आप। बोला क्या है, जो non more reactive elements can displace less reactive non metals, मतलब जो भी मोर रिएक्टिव एलिमेंट्स होंगे वो डिस्प्लेस कर सकते हैं, सिंपल सी बात है। देखिए एग्जांपल में सोडियम ब्रोमाइड लिया, एक्वा सॉल्यूशन लिया एन ए बी आर का, plus C L two chlorine का भी एक्वा सॉल्यूशन लिया, ये फॉर्म क्या बनाया, two N A C L plus B R two, B R two bromine बाहर आ गया सोडियम ब्रोमाइड से, ठीक है। इस इक्वेशन को भी ध्यान में रखिएगा। उसके बाद एक नेक्स्ट पॉइंट है last, to form hydrides, hydrides non metals can react with hydrogen. मतलब सिंपल सी बात है, नॉन मेटल को यदि आप हाइड्रोजन से रिएक्ट करवाइएगा तो नॉन मेट हाइड्राइड बनेगा, ठीक है, नॉन मेटल का ही हाइड्राइड बनेगा। यहाँ पे देखिए आप S two plus S, sulphur भी एक नॉन मेटल है, तो ये बनाया क्या एस टू एस। ओके, अब देखिए रिएक्टिविटी सीरीज, अब रिएक्टिविटी सीरीज देखेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है ये, इसको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा क्योंकि ये कभी मतलब टेंथ के बोर्ड में पूछ ही देते हैं जनरली वो लोग। तो देखिए इसमें क्या बताया, in the reactivity series the metals are arranged in the decreasing order of their reactivity. देखिए ये बहुत अच्छा ट्रिक मैं बताऊंगा इसको याद, याद रखने का। पहले आप देख लीजिए एलिमेंट बाय एलिमेंट, फिर मैं एक जो उसका आप क्या बोल सकते हैं, जैसे पीरियडिक टेबल अपन याद करते थे ना, हेलिना की रब से फरियाद, बिन मांग के श्रीदेवी ने ब्याह रचाया, समथिंग लाइक that. तो उसी तरह मैं कुछ आपको बना करके ऐसा दूंगा जो आप इजीली आप याद कर पाओगे। फर्स्टली आप एलिमेंट वाइज देख लो, सबसे मोस्ट रिएक्टिव पोटासियम होता है, फिर सोडियम, आ, मैं थोड़ा मार्क भी कर देता हूँ यहाँ पे, देखिए, potash potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, carbon, zinc, iron, उसके बाद है tin, lead, hydrogen, copper, silver, gold and platinum, जो कि लीस्ट रिएक्टिव होता है। ठीक है, अब देखिए इसको आप याद भी रख सकते हैं और मैं कुछ आपको बोल देता हूँ जो जिसे आप इजी वे में याद कर सकते हैं। ओके, मोस्ट से लिस्ट के तरफ ही जाएंगे अपन। देखिए एक व्यक्ति है काशीनाथ, ओके, उसका एक माली है जो उसके एक सर्वेंट है एक्चुअली, उसका नाम है आ, माली। ओके, तो काशीनाथ आ, अपने माली को आवाज़ देता है और बोलते हैं, मतलब वो बोलता है जो कुछ बोलता है उसको ऑर्डर देता है, तो मैं आपको उसी वे में आपको समझाता हूँ। देखिए मार्क करना पड़ेगा, ठीक है। काशीनाथ, काशीनाथ हो गया K N A, okay, C A से आपका हो गया का, काशीनाथ का, एम जी से माली, ए एल से आपका आलू। मैं पहले एक लाइन में बोल देता हूँ, एक एक मिनट, आप लिख सकते हैं, नोट डाउन करते होइएगा तो, ठीक है। काशीनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है, कौन है आगे आओ। ओके, बहुत इजी वे में आप इसको याद रखते हैं। के से जो पोटासियम है अपन उसको काशी के नाम से जान सकते हैं, एन ए से मतलब नाथ के नाम से जान सकते हैं, सी ए मतलब का, एम जी मतलब माली, ओके, एल्युमिनियम जो ए एल है उसको अपन आलू के नाम से जान सकते हैं, जेड एन जरा, उसको जरा से नाम से जान सकते हैं, फीके एफ ए एफ ई जो है आयरन उसको अपन फीके के नाम से जान सकते हैं। और इन सिमिलर वे जो अपना पी बी है पकाता, उस पकाता है, एस से हाई, ओके। फिर कौन है सी यू कौन, कौन है आगे आओ, कौन है ए जी, ए जी से आगे, ए यू से आओ, और प्लेटिनम को आप ऐसे भी याद कर सकते हैं। मतलब काशीनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है, कौन है आगे आओ, ठीक है। तो बेसिकली आपको ये याद रखना पड़ेगा, मोस्ट रिएक्टिव पोटासियम होता है, फिर उसके बाद सोडियम, फिर calcium, magnesium, aluminium, carbon, zinc, copper, zinc, iron, tin, lead, hydrogen, copper, silver, gold, platinum. तो इतना ही था जो रिएक्टिविटी सीरीज में आपको याद रखना था। अभी देखते हैं अपन आयोनिक कंपाउंड्स क्या होता है। Compounds that are formed due to the transfer of electrons from the metals to non-metals are known as ionic compound. मतलब होता है क्या इसमें बेसिकली आयंस का ट्रांसफ़र होता है। देखिए सोडियम जब आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिएगा तो one S two, two S two ऐसे जो आप लिखते हैं उसमें देखिएगा जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में सोडियम के वन इलेक्ट्रॉन आते हैं। इसी तरह क्लोरीन में, क्लोरीन में देखिएगा उसमें सात आएगा, ठीक है। तो एन ए सी एल जो अपना सॉल्ट का फॉर्मेशन होता है वो होता कैसे है, एन ए पे एक पॉजिटिव चार्ज रहता है, जबकि क्लोरीन पे एक मतलब क्लोरीन को एक नेगेटिव चार्ज का रिक्वायर्ड है अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए।
और मैं एक वीडियो में बता चुका हूँ ऑलरेडी, जो कोई भी एलिमेंट अपने आप को वो स्टेबल रखना चाहता है, स्टेबल रखने का मतलब वो अपने एनर्जी को मिनिमाइज करना चाहेगा, मैक्सिमाइज स्टेबल के लिए मिनिमाइज एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। ओके, तो अपन इसमें होता क्या है एक्चुअली, सोडियम, अब देखिए कोई या तो वो डुप्लेट पूरा करेगा या फिर ऑक्टेट पूरा करेगा। आप जानते हैं ऑक्टेट में यदि आउटर मोस्ट ऑर्बिट में एट इलेक्ट्रॉन का रिक्वायर्ड है, यदि वो कंप्लीट हो गया तो वो स्टेबल हो जाएगा। इन सिमिलर वे यदि उससे नीचे आते हैं अपन तो डुप्लेट यदि कंप्लीट होता है तो भी वो स्टेबल माना जाता है। ओके, तो इसमें क्या होता है, सोडियम आयन जो पॉजिटिव आयन रहता है उसको कैटायन कहते हैं, जो नेगेटिव आयन कहते हैं रहता है उसको नेगे एनायन कहते हैं। ओके, तो चार्जेज का ट्रांसफ़र होने से जो चार्जेज जो, जो जिसको अपन इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं, electrons from the metals to the non metals. Okay, अब सोडियम के पास एक प्लस चार्ज है, सोडियम के पास यदि सोडियम अपना चार्ज यदि क्लोरीन को देगा तो वो एन ए सी एल जो फॉर्मेशन होगा सोडियम क्लोराइड वो बैलेंस्ड हो जाएगा, वो स्टेबल हो जाएगा। तो इसमें क्या दिखाया है देखिए, आप फिगर में भी देख सकते हैं, सोडियम का पॉजिटिव चार्ज जैसे कि मैंने बोला था उसी तरह मेंशन किया हुआ है, क्लोरीन में एक नेगेटिव चार्ज। अब देखिए दो दो चार दो छः एक सात, सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक इलेक्ट्रॉन लेने से वही आठ हो जाएगा और ये एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो सोडियम के पास स्टेबल हो जाएगा, सोडियम भी इसके पास एक पॉजिटिव में है। ओके, डिफिशियंसी होता है एक, और एक होता है जो उसके पास एक्सेसिव होता है, एक्सेसिव इन नेचर। जिसके पास एक्सेसिव होता है वो अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट करके डिफिशियंट को पूरा कर सकता है। ठीक है, तो वो मैं एक अलग से एक टॉपिक पढ़ाऊँगा, उसमें कैसे कंपाउंड बनाया जाता है। फिलहाल मैं यहाँ तो प्रीव्यू दे रहा हूँ, तो अच्छे से आप इसको देखिए, समझने की कोशिश करिए। जो आयोनिक कंपाउंड्स बेसिकली होता क्या है, तो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के कारण from the non from the metals to non metal. यहाँ पे मेटल्स कौन है, सोडियम, सोडियम के द्वारा इलेक्ट्रॉन गिवन है नॉन मेटल्स क्लोरीन को। ओके, तो यहाँ पे समझ गए आप, सोडियम क्लोराइड का एक एग्जाम्पल भी दिखा दिया। कोवेलेंट बॉन्ड नेक्स्ट आता है। The bond that is formed by sharing the electrons of two atoms is known as covalent bonds. To gain stability they share valence electrons. अब देखिए यहाँ पे बताया गया है जो शेयर, उसमें क्या होता था, ट्रांसफर। बेसिकली की टर्म्स यही है, आयोनिक का ट्रांसफर ऑफ आयंस, इसमें क्या है शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ये जो है ट्रांसफर नहीं करते हैं बल्कि ये शेयर करते हैं, मतलब मैं भी दूँगा और तुम भी दोगे, ये बराबर, मतलब इस इक्विवेलेंट में आता है ना, जो दोनों आपस में शेयर करते हैं, शेयर ऑफ आयन्स, आयन्स या फिर इलेक्ट्रॉन्स आप बोल सकते हैं। देखिए क्लोरीन यहाँ पे अनस्टेबल था, फर्स्ट फिगर में दिखाया गया है, सेकंड फिगर में क्लोरीन मोलिक्यूल ये स्टेबल हो गया। ये कैसे हो गया, सी एल टू जब बॉन्ड बनाया, सी एल सी एल दो क्लोरीन था। अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स आप काउंट कर सकते हैं कितना है, सो फर्स्ट ऑर्बिट में देख रहे हैं दो है, सेकेंड ऑर्बिट में देख सकते हैं हम दो चार छः आठ है, थर्ड थर्ड ऑर्बिट में भी सात है। ओके, थर्ड ऑर्बिट में सात है और इसमें भी थर्ड ऑर्बिट में आपको देखिएगा सेकंड फिगर में सात है, तो ये अनस्टेबल हो गया है। जबकि वही उसी को यदि आप एक एक शेयर करके देखिए, एक एक शेयर कराया है नीचे वाले फिगर में, तो क्लोरीन मॉलिक्यूल जो सी एल टू फॉर्म में हो जाएगा, शेयर करने के बाद उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा आउटरमोस्ट ऑर्बिट ऑर्बिट का, और वो स्टेबल हो जाएगा। स्टेबल मीन्स क्या है? स्टेबल मीन्स जो एनर्जी को मिनिमाइज कर चुका है कंपाउंड, और वो उसका ऑक्टेट और एनर्जी मिनिमाइज करना मतलब क्या है, ये उसको ऑक्टेट या डुप्लेट कंप्लीट हो चुका है, ये बोलना चाह रहा है। आउटरमोस्ट ऑर्बिट में आपका वो कंप्लीट हो चुका है इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो यही बेसिकली समझाना चाह रहा था। सी एल टू में आपका क्या हुआ, जो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स या शेयरिंग ऑफ आयन से हुआ, उसमें क्या था, आयोनिक में ट्रांसफ़र ऑफ आयन्स था। देखिए आप कुछ प्रॉपर्टी देखेंगे आयोनिक का, कुछ देखेंगे कोवेलेंट का भी। फर्स्ट प्रॉपर्टी है प्रॉपर्टी ऑफ आयोनिक कंपाउंड में, they have a very high boiling and melting point, मतलब इस कंपाउंड के पास very high melting point and boiling point बहुत होते हैं। सेकेंड पॉइंट है they are generally very solid and hard, ये जो होते हैं बहुत सॉलिड होते हैं, हार्ड भी होते हैं। They are basically soluble in water and are insoluble in organic solvent such as ether. ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाती है because देखिए हर आयोनिक कंपाउंड जो है वो सोल्यूबल इन वाटर होगा but insoluble in inorganic solvent. ये बहुत सारे इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट होते हैं, मैं बताऊंगा आपको आगे भी, बट एज एग्जांपल यहाँ पे ईथर आप कह सकते हैं, ईथर जो है वो एक इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट हुआ। एंड लास्ट पॉइंट है in molten in molten and solution state they are good conductors of electricity. मतलब ये हुआ जो मोल्टेन स्टेट में, मतलब पिघला हुआ स्टेट में जो है वो क्या रहेगा, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी रहेगा, ठीक है। अकरेंस ऑफ मेटल देखेंगे, एलिमेंट्स और a compound that occurs naturally और on the earth crust are known as minerals. Minerals क्या होता है उसका डेफिनेशन है, याद कर लीजिएगा आप। एलिमेंट्स और a compound that occurs naturally on the earth crust, जो अर्थ क्रस्ट पे नेचुरली पाया जाते हैं उसे मिनरल्स कहते हैं। Minerals from their minerals from which metals can be extracted are known as mineral ores. देखिए अब फर्स्टली क्या हुआ, मिनरल्स आए, मिनरल्स से ओर्स को एक्सट्रैक्ट किया जाता है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ये आपको आगे तक भी जब आप सॉल्ट एनालिसिस आप पढ़िएगा ट्वेल्थ में, यदि आप प्रिपरेशन लीजिएगा जेई वगैरह का, तो इसमें डायरेक्ट आते हैं जो ओर्स क्या होते हैं, मिनरल्स क्या होते हैं। बहुत ईजी ईजी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी, तो आप यहाँ से डायरेक्ट देख सकते हैं। ये यहाँ आपको टेंथ लेवल पे ये चीज़ बताया गया है, जो ओर्स क्या होता है बेसिकली और मिनरल्स क्या होता है। मिनरल्स होता है नेचुरली पाया जाता है वो अर्थ क्रस्ट पे, और मिनरल्स से ओर्स को एक्सट्रैक्ट किया जाता है, याद रखिएगा। Minerals from which metals can be extract, minerals from which Metals can be extracted are known as mineral ores. Mineral से जो मेटल्स को एक्सट्रैक्ट किया जाता है उसे ओर्स कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। Extraction of pure metals from the ores, steps of extraction from its ores, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट है enrichment of the ore is the first step of extraction, याद रखिएगा। सेकेंड पॉइंट है the, the second step of extraction is extracting metals, metal को एक्सट्रैक्शन किया जाता है सेकेंड स्टेप में। थर्ड पॉइंट, पॉइंट है refining of the metal is the third step of extraction. उसके बाद क्या क्या किया जाता है, मेटल को रिफाइन किया जाता है। ओके, देखिए अब गैंग्यू किसे कहते हैं। Ores that contain, contain different impurities such as sand and soil is known as gangue, is known as gangue. Okay, अब देखिए extracting the metals that are low in the activity series. Metals that are low in the activity series are known as unreactive. मतलब जो रिएक्टिविटी सीरीज में नीचे में देखा था, देखे थे ना आप, जिसमें आपका कॉपर, प्लेटिनम, मरकरी ये सब था, और औरम, ओके, अर्जेंटीनी, तो ये सब, ये सारे मेटल्स जो थे वो लो रिएक्टिव थे, मतलब unreactive. The oxide of such metals can be reduced by heating alone, मतलब उसको सिर्फ आप हीट कर दीजिएगा ना तो वहाँ से आपका मेटल का oxide, the oxide of such metals can be, मतलब मेटल का ऑक्साइड आप मिल सकता है आपको। देखिए एग्जाम्पल ले लिया, हाइड्रेडियम सल्फाइड, मतलब एच जी एस मर्क्यूरी का सल्फाइड ले लिया plus O two, three O two, balance reaction है इसलिए बैलेंस कर दिया। पहले आप स्केलेटन इक्वेशन लिखिएगा, देन आफ्टर उसको बैलेंस करिएगा। उसको हीट किया तो बनाया क्या, mercury, merc H G O plus S O two sulphur dioxide. तो ये देखिए सल्फर डाइऑक्साइड गैस हुआ, यह हाइड्रेडियम ऑक्साइड भी आपका गैस ही हुआ, ओके, सॉरी हाइड्रेडियम ऑक्साइड का सॉलिड था, ओके। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में रिएक्टेंट साइड में आप देख सकते हैं ऑक्सीजन गैस है और हाइड्रेडियम सल्फाइड जो है वो क्या था, सॉलिड था। फिर देखिए एच जी ओ को फिर हीट किया तो क्या बना, ये फिर से, अ, स्प्लिट हो गया किसमें, मरकरी प्लस ऑक्सीजन में, ओके। तो मरकरी का स्टेट आप देख सकते हैं लिक्विड, ऑक्सीजन का गैस। देखिए स्टेट मेंशन करना थोड़ा सा कंपलसरी हो जाता है, जब आपको स्टेट मतलब पता हो तो आप क्लियर कट बगल में आप मेंशन कर सकते हैं किसी भी इक्वेशन में, सो that कि, आ, ये एक मार्किंग का स्कीम भी होता है। जनरली टीचर जो चेक करते हैं, यदि आप थोड़ा बहुत यदि आप बैलेंस करने के चेक बैलेंस में आप यदि बैलेंसिंग पॉइंट में आप मिस्टेक भी कर चुके हैं तो यदि आपका वो स्टेट भी मेंशन किए रहते हैं तो उसमें पार्शियल मार्किंग आप दे सकते हैं वो। इसीलिए स्टेट मेंशन करना यदि आपको पता है तो वाकई मतलब बहुत अच्छी बात है, और वहाँ पे, वहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं बोर्ड एग्जाम में। नेक्स्ट है from middle of activities series metals are extracted, मतलब जो एक्टिव रिएक्टिविटी सीरीज के बीच में आते हैं उससे भी मेटल्स एक्सट्रैक्ट आप कर सकते हैं, ठीक है। Moderately these metals are reactive, they are both carbonates and sulphides in nature, okay. जो बीच में होते हैं वो जनरली रिएक्टिव भी होते हैं और वो कार्बोनेट और सल्फाइड नेचर के होते हैं, ठीक है। Before reduction carbonates and metal sulphides must be converted into metal oxide. देख रहे हैं आप, रिएक्ट रिडक्शन से पहले उसको जो भी कार्बोनेट्स एंड सल्फाइ सल्फाइड्स थे उसको मस्ट कन्वर्ट करना है किसमें, तो मेटल ऑक्साइड में। Sulphides were converted into metal oxide by heating in the limited air. Carbonate ores can be converted into the oxides. This is known as calcination. देखिए रोस्टिंग एंड कैल्सिनेशन दो प्रोसेस होता है, एक ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है, एक ऑक्सीजन के एब्सेंस में होता है। मैं आपको पहले ही बता दिया, अभी आप देखिएगा रिएक्शन। रोस्टिंग रिएक्शन देखिए, जिंक सल्फाइड लिया, सॉलिड फॉर्म में था, प्लस ओ टू के साथ रिएक्ट करवाया, ओ टू के साथ रिएक्ट करवाया, फॉर्मेशन क्या हुआ, zinc oxide solid plus S O two gas. Calcination में देखिए, इसमें देख रहे हैं आप, इस, इसका जो था ऑक्सीजन के ही प्रेजेंस में हीट किया है, मतलब ऑक्सीजन का प्रेजेंस में रिएक्शन हुआ रोस्टिंग में। जबकि कैल्सिनेशन में देखिए Z N C O three को हीट देके डायरेक्ट पास कराया हीट, और वो क्या बन गया, जेड एन ओ का सॉलिड बन गया plus C O two gas. मतलब इसमें ऑक्सीजन आपको नहीं ना दिख रहा है, तो कैल्सिनेशन it is लिखिएगा आप डायरेक्ट, मतलब ये जो इक्वेशन कैल्सिनेशन होता है, it is the process in which oxygen, oxygen is not required, मतलब समझ रहे हैं, इस प्रोसेस में जो है ऑक्सीजन के एब्सेंस में होता है, जबकि रोस्टिंग में ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है रिएक्शन, याद रखिएगा। Using reducing agent metal oxide can be reduce to metal oxides such as carbon. अब देखिए एक प्रॉपर्टी होता है कोरोजन, जो कि उसको जंग लगना बोलते हैं हिंदी में। जैसे आप देखते होइएगा आयरन का जब, सॉरी, आयरन का जब रिएक्शन हो जाता है एयर और वाटर के साथ तो वो बन जाता है, ठीक है, मतलब जंग कोरोसिव इन नेचर हो जाता है। देखिए अब पढ़ते हैं कोरोजन का क्या है। When metals are expose to moist air, moist air में मतलब क्या, एयर तो है ऑलरेडी, वो मॉइस्ट भींगा भींगा मतलब वाटर का भी प्रेजेंस है। For the longer duration of time they got corroded. This process is known as corrosion. Silver reacts with the moist air and turns black in color due to the process of silver sulfide coating. बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये सिल्वर सल्फाइड कोटिंग, याद रखिएगा आप इसको। जो सिल्वर का कन्वर्जन होता है ओके ब्लैक कलर में, वो क्यों होता है वो याद रखिएगा। Silver reacts with the moist air and turns, चूँकि वो रिएक्ट करता है मॉइस्ट एयर से, ओके, एंड इस प्रोसेस को मतलब process of silver sulphide coating, यह प्रोसेस भी इंपॉर्टेंट होता है। एक इक्वेशन देख लीजिए आप, आयरन प्लस ऑक्सीजन, ये क्या बनाया, ferric oxide, F E three, F E two O three जो होता है ferric oxide, F E plus O two ferric oxide बनाया। Prevention of corrosion, rusting can be prevented by galvanizing, oiling, greasing and painting. याद रखिएगा चार स्टेप है, आते हैं क्वेश्चन जनरली पूछ देते हैं जो what is the prevention, what is the prevention of corrosion, okay. आप क्या लिखिएगा, रस्टिंग, uh, मतलब rusting can be prevented by the galvanizing, oiling, greasing and painting. ये चार पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना पड़ेगा। In order to protect the steel and iron from rusting, a very thin layer of zinc is coated on the on them, this is known as galvanization. Galvanization का डेफिनेशन यहाँ पे बता दिया, जो thin layer of, sorry thin layer of zinc का कोटिंग, कोटिंग होता है।
देखिए नेक्स्ट टर्म एलॉय है। From copper and alloy bronze is formed, from zinc and copper an alloy of brass is formed, amalgam is one metal in mercury, an alloy of lead and tin solder. तो यही चार पॉइंट है एलॉय का, इसको भी आप याद रखिएगा अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहीं पे आपका metals and non metals react chapters ख़त्म होते हैं। आपको कोई भी डाउट हो आप मुझसे फ्रिक्वेंटली कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं वहाँ से क्वेश्चन। और SUCCESS EDUTECH को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सो that कि आगे का वीडियो आप कंटिन्यू मिलता रहेगा आपको। और प्लेलिस्ट से आप इजीली वे, इजी वे में सर्च करके आप खोज, खोज सकते हैं, वहाँ से कोई भी वीडियो आप सर्च डाउन करके आप देख सकते हैं। Thank you very much.